हेलो मेंबर्स, मंथली रेंज को किस तरह से हम कैलकुलेट करेंगे, मंथली रेंज के कैलकुलेशंस के आधार पर हम कैसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस निकालेंगे एंड मंथली रेंज के ही अकॉर्डिंग हम किस तरह से इन रेंजेस को अपने ट्रेड में यूज़ करेंगे, इस एक इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर हम आज डिस्कशन करेंगे। बहुत ध्यान से, बहुत आराम से इस एक पॉइंट को समझने की कोशिश कीजिएगा बिकॉज बहुत हेल्प करने वाला है आपकी ये intraday ट्रेड के एग्जीक्यूशन में। जब हम बात करते हैं मंथली रेंज कैलकुलेशन की, मंथली रेंज में एक्चुअली क्या होता है, पूरे मंथ में प्राइस ने जहां तक अपना लो और जहां तक अपना एक हाई लगाया होगा। अब ये मेरा पूरे मंथ का लो है एंड जब हम हाई देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये वाली जो हमारी कैंडल है मेरी एक हाई के रूप में काम कर रही है, यानी कि पूरे मंथ का एक हाई लगा है और पूरे मंथ का एक लो लगा है। ये तो हुआ प्रीवियस मंथ का। अब जो प्रीवियस मंथ का हमारा लो होगा और प्रीवियस मंथ का हाई होगा, हम इस हाई एंड लो का यूज नेक्स्ट फुल मंथ करें। इस पूरे मंथ में एक और इंपॉर्टेंट कैंडल होती है जिसका कि जिक्र हमने उस वीडियो में किया हुआ है। अब जब वो वीडियो देखोगे तो समझ में आ जाएगा। अभी उस एक इंपॉर्टेंट कैंडल को किस तरह से मार्क करेंगे और कैसे उसके ऊपर काम करेंगे हम डिस्कस नहीं करेंगे, बिकॉज इस वक्त जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो सिर्फ हाई एंड लो पर करेंगे। अब हमने एक लो मार्क कर लिया और एक हाई मार्क कर लिया, यहाँ तक सारी चीजें आसान। अब जब आप मंथली लो पॉइंट ड्रॉ करोगे, लोअर टाइम फ्रेम पर इसके अंदर के कौन से स्ट्रक्चर्स होते हैं, जैसे प्रीवियस डे में प्राइस मेरा किसी एक रेंज से उठ करके अप साइड की तरफ जाता है और किसी एक रेंज पर जाने के बाद में वो कंसोलिडेट हो जाता है, मतलब कि साइडवेज हो जाता है। एंड साइडवेज होने के बाद में फिर से उसके अंदर अप साइड के ब्रेकआउट्स आते हैं। और ये प्राइस मेरा जो प्रीवियस डे में लो लगा था, जिस रेंज से उठ करके गया था, वो मेरा प्रीवियस मंथ का लो पॉइंट था, मतलब कि प्रीवियस मंथ के लो से प्राइस सपोर्ट लेकर के अप साइड की तरफ गया है, कंसोलिडेट हुआ और अगेन ये मेरा प्राइस ऊपर की दिशा में निकल गया। यहाँ पर जो कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरे लिए बनते हैं, वो दो इंपॉर्टेंट पॉइंट बने मेरे। एक तो हुआ मेरा monthly low point and second point हुआ मेरा जो प्रीवियस डे में स्विंग लो मेरा बना था, प्राइस ने अप साइड में जाते हुए जहां पर कंसोलिडेट किया था, मतलब कि यहाँ पर कुछ हर्डल्स बने थे, इन हर्डल्स को ब्रेक किए बगैर मेरा प्राइस ऊपर नहीं जा सकता, तो वो जो हर्डल पॉइंट्स थे वो मेरे इंपॉर्टेंट बन गए। प्रीवियस मंथ, प्रीवियस डे को हम इसलिए कैलकुलेट करें बिकॉज यहाँ पर प्राइस ने अपने लो पर, प्रीवियस मंथ के एग्जैक्ट लो पर सपोर्ट लेकर के अप डायरेक्शन हमको दिखाया था। अब यहीं से वाइस वर्सा भी हो सकता है कि यहीं से प्राइस मेरा नीचे की दिशा में भी गिर सकता है और यहीं से अप साइड की तरफ भी जा सकता है। हम जो एग्जांपल ले रहे हैं यहाँ पर मान के चलते हैं कि प्राइस इस एक रेंज से अप साइड की तरफ गया, कंसोलिडेशन वाले एरियाज को हमने मार्क कर लिया। यहाँ पर देखिए कितने पॉइंट्स हमने मार्क किए, हमने यहाँ पर लिखे हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरे मंथली लो बन गया और इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरा प्रीवियस स्विंग बन गया। अब नेक्स्ट डे में हमें क्या करना है, इसी एक स्विंग को, इस एक स्विंग पॉइंट को आपको मार्क करना है, इसको भी आप मार्क कर सकते हो। दूसरा, ये जो सेकंड इंपॉर्टेंट है मंथली लो पॉइंट, इनको भी आप मार्क कर सकते हो और इसके आधार पर आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस को कैलकुलेट करना है। कैलकुलेशन के लिए जैसे कि प्राइस लो से अप साइड की तरफ गया, यहाँ पर जो मेरा स्विंग लगा था उस स्विंग के आधार पर हम मान करके चलेंगे कि जो स्विंग हाई है, अब अगर आपको यहाँ से बाई करना है तो आप स्विंग हाई को कैलकुलेट करोगे और अगर आपको यहाँ से शॉर्ट करना है तो शॉर्ट नहीं होगा। शॉर्ट करने के लिए प्रीवियस मंथ के लो के नीचे प्राइस को स्विंग बनाना होगा और प्रीवियस मंथ के लो के डाउन साइड की तरफ जो फर्स्ट हमारा जो स्विंग बनेगा प्रीवियस डे का लास्ट सेशन का, वहां पर हम अपने स्विंग्स को मार्क करेंगे लो, बिकॉज वहां से हम शॉर्ट ही करेंगे, बाइंग नहीं करेंगे। इस चीज में कंफ्यूज मत होइएगा बिकॉज अभी चलेंगे हम charts के ऊपर और charts पर और अच्छी तरह से समझने की कोशिश करेंगे। ये तो पॉइंट हो गया मेरा प्रीवियस डे का स्विंग, उसके आधार पर हम अपने, हमने यहाँ पर अपना एक रेजिस्टेंस मार्क कर लिया। आज मार्केट ने क्या किया है, बिकॉज प्रीवियस जो हमारा स्विंग है उसके ऊपर जाकर के मार्केट ने क्लोजिंग कर दी, ओपनिंग यहाँ पर की और क्लोजिंग अप साइड की तरफ कर दी। अब बारी आती है आज के लेवल्स को कैलकुलेट करने की, तो ये वाला तो मेरी रेंज फिक्स ही रहेगी। यहाँ पर हमें क्या करना है, प्राइस की जो आज की ओपनिंग है इस एक पॉइंट से उठ करके अप साइड की तरफ जब मेरा प्राइस जाने लगा, प्रीवियस डे में क्या हुआ था कि ये वाला जो स्विंग था यहाँ पर प्राइस कंसोलिडेट हुआ था। अब अगर इसको गिरना है तो वो यहीं से नीचे गिर जाएगा और अगर इसको अप साइड की तरफ जाना है, अप में जाते हुए प्राइस मेरा इस एक रेंज को अप साइड में ब्रेक कर सकता है और अगर ब्रेक करता है तो होगा ये कि ये जो हाई लगा था मेरा प्रीवियस डे का, प्राइस इस हाई को ब्रेक करे और इसके अंदर एक बड़ा मूव है। यहाँ पर हम कर क्या सकते हैं, अब प्रीवियस डे के स्विंग के पास में आपको चाहिए अपने कंफर्मेशंस। यहाँ पर आपको एंट्री करने के लिए अपनी आप कंफर्मेशंस ऐड करोगे और यहाँ से आपको अपनी एंट्री लेनी है। और रेंजेस के जो टारगेट्स हो सकते हैं वो प्रीवियस डे का मेरा हाई भी हो सकता है और अगर आपको लगता है कि प्राइस मेरा हाई ब्रेक करके अप साइड की तरफ निकलता है तो वो निकल जाएगा। बिकॉज आज के मार्केट देख करके हमको लग रहा है, मान लीजिए कि हमें अपने स्विंग हाई के ऊपर अपने टारगेट्स बुक करने हैं तो उसको भी हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो यहाँ तक सारी चीजें क्लियर। एक बार फिर से देखिए, हम आपको क्लियर कर दें कि प्रीवियस मंथ के लो पॉइंट से प्राइस मेरा अप साइड की तरफ गया है। अप में जाते हुए उसने जिस एक पॉइंट पर आपको कंफर्मेशन दिए, यानी कि जो स्विंग्स डेवलप किए हैं मार्केट ने, हमें इसको ड्रॉ करना होगा और अब रनिंग मार्केट में उन स्विंग्स के पास में आकर के हमें अपने कंफर्मेशन चाहिए होंगे। कैलकुलेशंस के आधार पर आप यहाँ पर अपने एंट्रीज को परफॉर्म करोगे, एंट्रीज को देखोगे और वहां पर अपने प्राइस का, आपके स्टॉक का जो ट्रेंड है, आपको उस स्टॉक के ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना होगा कि आज इसका ट्रेंड अप में रह सकता है, बाई में रह सकता है। अब मान लीजिए कि प्राइस ने अपना स्विंग हाई तो ब्रेक कर दिया, बट उस स्टॉक का जो ट्रेंड है वो डाउन में है, तो क्या होगा, एक स्विंग लगाएगा प्राइस हमारा, स्विंग के बाद में प्राइस वापस मेरा नीचे गिर जाए तो यहाँ तो आपका स्टॉप लॉस चला जाएगा। तो अपने ट्रेंड को भी आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। इस तरह से धीरे धीरे करके जब हम कैलकुलेशंस करते रहेंगे तो स्टॉक्स में कैलकुलेशंस करने की जो हमारी स्पीड है वो बढ़ेगी, जो एक्यूरेसी है वो बढ़ेगी। बट एक पॉइंट जो आपको याद रखना है बिल्कुल बेसिक है।
हमेशा अपने रेंज का, अपने लेवल्स का वेट कीजिए, कहीं से भी शॉर्ट बाई मत कर दीजिए। आप प्रैक्टिस जैसे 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 मार्केट में धीरे धीरे करोगे ना आगे, बहुत सारी चीज़ें आपको मार्केट सिखाती चली जाएगी। लेकिन सिखाने से पहले मार्केट आपको बहुत सारे लेवल्स पर टेस्ट भी करेगी। आप मार्केट के लायक हो भी या नहीं, ऐसा तो नहीं है। अब गैम्बलर है, वो क्या करेगा, आया बाई के लिए निकल गया, आया बाई कर लिया निकल गया। शुरू के दो तीन दिन सबको प्रॉफिट होता है, तो मार्केट सभी लोग शायद इस बात से एग्री करते हो, शुरू में सबको प्रॉफिट होता है। बाद में जब मार्केट अपना असली रंग दिखाती है, वो तय कर देती है कि आप गैम्बलर हो या फिर आप प्रोफेशनल हो। गैम्बलर यहाँ से बाहर निकल जाएगा बिकॉज वो उसको उसका जितना भी पैसा सारा का सारा निकाल लेगी। अगर मार्केट ने तीन दिन में आपको तीन सौ रुपये या तीन हजार रुपये दिए हैं ना, अगले दो या चार दिन में वो आपसे तीस हजार रुपये लेगी। यहाँ पर जो प्रोफेशनल है वो बच जाएगा। तो मार्केट ने यहाँ पर क्या किया, फिल्ट्रेशन का काम किया, प्रोफेशनल को अलग कर दिया और जो गैम्बलर है उनको अलग कर दिया। छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, समझने की और इसको प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए, बहुत सारी चीजें आपको क्लियर होंगी। ओके, अभी चलते हैं सीधे हम लोग charts के ऊपर और सेम पॉइंट को हम लोग charts पर देखते हैं। अब चार्ट में देखिए, ये मेरा कोफोर्ज का चार्ट है, हम इसको डे टाइम फ्रेम पर लगाएंगे। अभी डे टाइम फ्रेम पर <clears throat> आप पूरे मंथ का लो डिफाइन कीजिए कि पूरे मंथ का मेरा लो क्या है। यहाँ पर जब हम देख रहे हैं तो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जनवरी, क्योंकि अब तो फरवरी चल रहा है ना, अब हमें क्या करना होगा, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जनवरी को लेना है। ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जनवरी का हम जस्ट लो मार्क करेंगे बिकॉज पूरे मंथ का मेरा लो यही है। इसके बाद में देखिए यहाँ से फर्स्ट फरवरी स्टार्ट हो गई है, प्राइस ने यहाँ तक अपना लो लगाया था और ये अपसाइड की तरफ चला गया था। हाई क्या था हमारा, ये स्विंग अपना हाई हो सकता है फिफ्थ ऑफ जनवरी या फिर फोर्थ ऑफ जनवरी। ओके, ये हमने अपना हाई और लो मार्क कर लिया। अभी बीच की जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आपको देखना पड़ेगा, जो इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए मार्केट कितने दिन से कंसोलिडेट कर रही है। अब यहाँ पर कैलकुलेशंस की बारी आएगी, तो प्राइसेस में देखिए एग्जैक्ट हम उसी रेंज से प्राइस को उठा रहे हैं जिस रेंज से ये हमको आज मिला है, मतलब कि मंथली पॉइंट्स को। आपको लोअर टाइम फ्रेम पर देखने से लग रहा होगा कि इसका जो आज का लो है, एग्जैक्ट जो ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी का लो पॉइंट है मेरा चार हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये का है, कि प्रीवियस डे के अपने स्विंग्स को कैलकुलेट करना है हमें, प्रीवियस डे का जो मेरा स्विंग है। अब यहाँ पर देखिए चार हज़ार तीन सौ इकहत्तर रुपये, ये मेरा एक पॉइंट है। प्रीवियस लास्ट सेशन में प्राइस ने क्या किया था, इस एक रेंज से उठ करके अप साइड में चला गया था। यहाँ से उठ करके अपनी रेंज का ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट के बाद में अप साइड की तरफ ये कंसोलिडेशन का फेस और यहाँ से प्राइस अप साइड की तरफ, सेम फॉर्मेशन है। हमने क्या किया है कि कैलकुलेशंस के आधार पर अपना जो स्विंग है वो यहाँ पर कहीं यहाँ पर रख सकते हैं हम लोग। प्राइस ने आज की जो ओपनिंग दी है और जो स्विंग बनाया वो इस रेंज पर इसने बना दिया। स्विंग बनाने के बाद में प्राइस ने वापस अपनी रेंज को अपसाइड की तरफ ब्रेक कर दिया। और हमने क्या कहा कि यहाँ से हम जो टारगेट्स हैं मे भी हो सकता है प्रीवियस डे में हम बुक कर लें बिकॉज यहाँ तक अपना एक हाई लगा था, और अगर प्राइस मेरा ये हाई ब्रेक करता है अपसाइड की तरफ तो मूवमेंट आने तय है बिकॉज रेंज बहुत इंपॉर्टेंट है। कोफोर्ज में आज के दिन वॉल्यूम्स के भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्मेशन हैं, जैसे कि आप वॉल्यूम्स ऑन कर लो, इतनी ये जो हमारी वॉल्यूम्स आई हैं एक्चुअली वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हैं। हमने वॉल्यूम्स का यहाँ पर सपोर्ट लिया एंड वॉल्यूम्स के साथ साथ में प्राइस ने अपना ये वाला लेटेस्ट स्विंग इसका ब्रेक किया।
तो यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं कि एक बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। अब बात करते हैं आज के ट्रेड की। हमने आज जो इसके अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया है एग्जैक्ट चार हज़ार चार सौ six four four six six के पास से हमने अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया। एंड आज जो हमने इसके अंदर अपनी एंट्री ली है वो प्रीवियस डे के स्विंग्स के आधार पर इसके अंदर अपनी एंट्री डिफाइन की। एंड एंट्रीज के लिए four four six position book अपनी ओपन करते हैं हम लोग। सो पोजिशन बुक एंट्री हमारी four four six six point four three, नहीं ये एग्जैक्ट एंट्री नहीं है बिकॉज यहाँ पर देखिए कुछ बयालीस रुपये का जो मेरा लॉस हमने बुक किया था मॉर्निंग में कुछ ऑर्डर की कमी की वजह से। एंट्री पॉइंट मेरा ये वाला है, काफ़ी ज़्यादा ऑर्डर्स हैं, थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हैं आप। ये वाली जो रेंज है ये हमारा बाइंग का पॉइंट है, यहाँ से अपना बाइंग है four four six seven, four four six seven पर बाई किया है। और ये वाले जो आप ऑर्डर देख रहे हो ये स्टॉप लॉस ऑर्डर है, चार हज़ार चार सौ उनचास रुपये दस पैसे पर मेरा स्टॉप लॉस लगा हुआ है। सो पोजीशन बुक में इस four four six seven, so position book में इस वक्त का जो प्रॉफिट है पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये का चल रहा है। So four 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 six seven अपना एंट्री का पॉइंट है। एंड स्टॉप लॉस के लिए हमने एक पूरे दिन की एक इंपॉर्टेंट कैंडल है, प्रीवियस डे की भी थी और आज भी उसी रेंज पर हमें कंफर्मेशन मिली विद volume. तो यहाँ पर जो अपना हमने स्टॉप लॉस लगाया है वो चार हज़ार चार सौ उनचास रुपये कुछ दस पैसे पर स्टॉप लॉस लगाया हमारा। अब ये दस पैसे क्या है, थोड़ा सा बफर पॉइंट है उस रेंज का। तो ये मेरा अपना स्टॉप लॉस पॉइंट हो गया। प्रॉफिट्स के लिए हम फोर फाइव फोर नाइन की रेंज का यूज़ करेंगे। प्राइस जब इस रेंज पर हमारा टच होगा तब हम यहाँ से बाहर निकलेंगे। ओवरऑल हमारा सेटअप तैयार है पूरी तरह से। एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है, इसका कलर चेंज कर देते हैं। इस वक्त का जो हमारा प्रॉफिट नेशनल एल्यूमिनियम, ओके, इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है एट थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट अपना रनिंग है। एंड कोई बड़ा मूवमेंट इसके अंदर होता है या फिर जब हम अपना प्रॉफिट बुक करेंगे तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। सो, उसके लिए आई होप कि पूरा सिस्टम आपको समझ में आया होगा और आपने देखा होगा इसको। सो, काफ़ी बड़े मूवमेंट हो रहे हैं एंड ओके मूवमेंट होने देते हैं एंड इन्फॉर्म करते हैं आपको। जो हमारी एनालिसिस थी एंड टारगेट आइडेंटिफिकेशन के अकॉर्डिंग हमारा जो प्राइस है इस वक्त सेम लेवल सेम रेंज पर हमारा ट्रेवल कर रहा है। अब अगर हम यहाँ से चाहें तो अपने प्रॉफिट्स को स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं, अपने ट्रेड्स को स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं। एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है twelve thousand plus twelve thousand one hundred का प्रॉफिट है। ओके, सो इस वक्त कोई भी अपना बाइंग ऑर्डर अभी तक हमने नहीं लगाया है। ओके, हम अपने सारे प्रॉफिट्स को सेम लेवल चार हज़ार पाँच सौ उनचास रुपये पर स्क्वायर ऑफ करेंगे। सो, सबसे पहले अपनी ऑर्डर बुक में जाते हैं एंड स्टॉप लॉस ऑर्डर को यहाँ से हम कैंसिल करते हैं। ओके, एंड अब जाएंगे अपनी पोजीशन बुक पर। चार हज़ार पाँच सौ उनचास रुपये, चार हज़ार पाँच सौ उनचास रुपये तीस पैसे प्राइस चल रहा है। नहीं, पचास नहीं, उनचास पर ही निकलेंगे यहाँ से, जो डिसाइड है। लीजिए चार हज़ार पाँच सौ उनचास पर हमने अपना ऑर्डर लगा दिया, सक्सेसफुली सबमिटेड।
ओके, सारे ऑर्डर निकल गए हमारे, वेरी गुड। जितने भी ऑर्डर थे हमारे सारे के सारे निकल गए हैं। एंड वॉल्यूम्स को ऑफ करते हैं। वॉल्यूम्स के काफ़ी अच्छे आज ड्यूरिंग द ट्रेड एंड ये जो रैली थी यहाँ पर भी काफ़ी अच्छे अच्छे वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए थे, जिस वजह से काफ़ी कॉन्फिडेंस हमको मिलता है। जैसे देखिए प्रीवियस डे की रेंज के ब्रेकआउट को प्राइस ने वॉल्यूम्स के साथ ब्रेक मारा, यहाँ से फिर देखिए एक रिट्रेसमेंट और वापस प्राइस अपनी रेंज पर चार हज़ार पाँच सौ उनचास रुपये पर हम यहाँ से बाहर निकल गए। आज का हमारे ये ट्रेड खत्म होता है एंड जो मेथड, जो टेक्निक हमने आपको बताई है, इसका अभ्यास कीजिएगा, बहुत अच्छी तरह से ये सिस्टम काम करेगा। बस जितना अच्छा आप इसके ऊपर समय इन्वेस्ट करेंगे, जितनी अच्छी तरह से आप इसको देखोगे, प्रैक्टिस करने के लिए जितना समय दोगे, उतना ही अच्छी तरह से ये सिस्टम आपके लिए भी काम करेगा। ऑर्डर हमने यहाँ पर लगाया था चार हज़ार पाँच सौ उनचास रुपये पर, सारी क्वांटिटीज़ हमारी एक्टिवेट हो चुकी हैं, सारी की सारी निकल गई एंड एक सौ पचास क्वांटिटीज़ के साथ ऑर्डर एग्जीक्यूट किया था। एंड मॉर्निंग में कुछ गड़बड़ हुई थी हमसे ऑर्डर्स की, जिसमें से चार ऑर्डर वगैरह ये जो फर्स्ट थ्री ऑर्डर्स थे, एंट्री, स्टॉप लॉस एंड टारगेट्स। अब हम पूरी तरह से अपने ट्रेड से बाहर हैं एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है बारह हज़ार तीन सौ तिरालीस रुपये साठ पैसे का हमारा प्रॉफिट है, जो कि एक डिसेंट प्रॉफिट है अपने intraday ट्रेड सेशन के अकॉर्डिंग। आप TELEGRAM CHANNEL मेरा ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जब भी हाई प्रोबेबिलिटीज़ हमको समझ में आती है स्टॉक्स की कि हम उसको आप लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं, तो अपने TELEGRAM CHANNEL के माध्यम से उस ग्रुप में हम शेयर कर देते हैं। आज किसी भी तरह का स्टॉक हमने सेलेक्ट करके ग्रुप में शेयर नहीं किया था, बिकॉज मार्केट में साइडवेज मूवमेंट्स हमको लग रहे थे। बिकॉज देखिए निफ्टी के कुछ लेवल्स हमने ड्रॉ करके अपने ग्रुप पर और एक वीडियो क्लिप रिकॉर्ड करके शेयर की थी। निफ्टी के कुछ लेवल्स हैं, लाइक ये देखिए ये कुछ पॉइंट्स हैं, इन सारे लेवल्स को हमने ड्रॉ करके मॉर्निंग में ही शेयर कर दिया था। First support, second support and ये थर्ड सपोर्ट। आप TELEGRAM CHANNEL मेरा रीचेक कर सकते हो। मॉर्निंग में, अ, इस रेंज पर जब मार्केट थी तब हमने शेयर किया था और ये लेवल्स हमने ड्रॉ कैसे किए इसकी भी एक वीडियो क्लिप बना करके हमने शेयर कर दी थी। बट देखने से लग रहा था कि कुछ स्टॉक्स ऐसे खास मेरे वॉच लिस्ट में आए भी नहीं थे, सो हमने कोई भी ग्रुप में स्टॉक्स शेयर नहीं किए थे। Thank you, good bye. And video अगर अच्छा लगा हो तो इसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिएगा। और वी विल मीट अगेन।